नमस्कार आप देखरे जम न्यूजर में हूँ आपके साथ इसमिती सा आयोबटे आज की खबर के ओर सीफसे ना सांसा संजय राउद इन दिनों सुख्यों में है भाजपा नेता कृट सुमया की पत्नी मेदा सुमया ने संजय राउद के खिलाफ मान्हानी याज का दायर की थ पी आई मोखासी ने संजय राउद को इस मामले में आज हदारत में पेस्थ होने का आदेश दिया था गोड़ ने 10 जून को मेदा समया की याज का पर सुनवाइब करते हुए संजय राउद को समंझ जारी किया था उन्होंने अपने आदेश में कहा था रिकार्ट पर प्रस जंदर देख सके और इसी अख़बारों में जंदर द्वारा पढ़ा जा सके मान्हाने की सामगरी देखते हुए प्रथम द्रिश्टा इस्तिमाल किये गए सब्दों से मेदा सुमया की प्रतिश्टा को ठेस पहुचती है मेदा सुमया के वकील विवेकानत गुप्दा ने बताया कि ना तो रौत और ना ही उनके वकिर अदालत में पेश हुए गुप्दा ने कहा इसलिए हमने उनके खिला फॉरंट जारी किये जाने का आवेदन दिया जिसे अदालत में स्विकार कर लिया बाद में अदालत में मामलत थकित करके सुनवाई के लिए 18 जुलाई की तारिक तैजी बतादिकी संजर रौत ने किलिए सुमया की पत्नी मेधा पर मीरा भयांदर इलाके में सौकड रुपे के सौचाले खोटाले का आरोप लगाया था रौत ने कहा था कि मेधा सुमया ने मीरा भयांदर नगर निगम द्वरा अपने अधिकार छेत्र में सौचाले बनाने के लिए अवंटि धन का कथी तोर दुरुप्यों किया उन्होंने अपनी गेर सरकारी संगटन युवा प्रतिष्टान के माधियम से इस धन को इस्तिमाल किया इस आरोब के बाद मेधा ने संजयर रौद से अपना बयान वापस लेने और सरजनिक तोर पर माफी मांगने के लिए कहा था मेधा सुमया ने संजयर रौद को चेताबनी दी थी यदि वाद उनसे माफी नहीं मांगते तो वा रौद के खिलाफ सो पड़ रुपे की मानहाने का केस दर्ज कर देगी संजयर रौद ने ना अपना बयान वापस लिया और ना ही माफी मांगे जिसके बाद मेधा ने उनके खिलाफ मानहाने का मुकत्मा दर्ज करा दिया आए सुनतें क्या कहना इस विस्से में भाजपा नेता किरिट सुमया था संजयर रौद के खिलाब मुंबई की शिवड़ी कोट ने वरंट इशु किया है मेधा किरिट सुमया सौ करोड सौताले गोटाले का जो आरोप किया था न उद्दव ठाकरे न संजयर रौद सौ पैसे का हिसाब नहीं दे पाए आज उनकी कोट में पेशी होनी थी उपत्तित नहीं रहे इसके लिए संजयर रौद के खिलाब वरंट जारी कर दिया गया है 18 जुलाई को अगली सुनवाई होगी तो यह थी आच्छी खबर इस तरह के और खबर में बने रनने के लिए देखते रहे यह जानी उस